हेलो दोस्तों, सो देखिए आज के इस वीडियो में हम prashnawali 8.1 जो चैप्टर आपका त्रिकोणमिति है उसका जो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है जो बोर्ड एग्जाम में पूछा ही जाता है, ठीक है, तो उसको यहाँ पे हम हल करेंगे, ठीक है। और देखिए ये प्रश्न हर साल पूछे जाने वाला है ऐसा, और इससे आप बहुत सारे प्रश्नों को हल करना सी-, भी सीखेंगे। तो देखिए जैसे ये दे रखा है टेन ए बराबर चार बट्टे तीन, तो कोण ए के अन्य त्रिकोणमिति अनुपात ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये अन्य त्रिकोणमिति अनुपात इसने जो बोला है वो क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि त्रिकोणमिति अनुपात कितने होते हैं, छह होते हैं। कौन से कौन से देखिए कि sine A, cos A, tan A, cot A और सेक ए और ये कोसेक ए। तो एक दो तीन चार पाँच छह हो गए। तो ये छह त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं। तो उसने टेन ए एक अनुपात तो दे रखा है, लेकिन उसने कहा है इसके जो अन्य यानी कि sine A, cos A, cot A और सेक ए और ये कोसेक ए, इनका मान क्या होगा वो ज्ञात करने हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इनको हल करना सीखते हैं। तो देखिए इनको करने से पहले आपको एक चीज पता होनी चाहिए, क्या कि जो अनुपात हैं उनका जो, जो सूत्र है हम कह सकते हैं वो क्या होता है। तो देखिए उसको याद करने का एक ट्रिक है, वो क्या देखिए ये होता है एल ई एल और ये के के ए, यानी लाल बट्टे में कक्का, ठीक है। तो ये ला जो है वो एल वो क्या है, इसको हम लंब बोलते हैं, ठीक है, बोलेंगे लंब, और इस ए को बोलते हैं आधार और इस के को बोलते हैं कर्ण, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अब देखिए जैसे यहां हमें ये जो दे रखा है ये क्या है कि टेन ए बराबर, देखिए टेन ए बराबर आपको क्या दे रखा है कि टेन ए बराबर चार बटे में तीन, ठीक है। तो चार बटे में तीन दे रखा है। अब इसमें हमें ये पता नहीं कि इसमें लंब कौन सा है या कर्ण कौन सा है या आधार कौन सा है, तो उसी के लिए मैं आपको ये बता रहा हूं। देखिए जब लंब बटे में कर्ण, जैसे लंब ऊपर हो कर्ण नीचे हो तो उसको हम क्या बोलते हैं वो देखिए, जब लंब बट्टे में कर्ण रहेगा तो हम उसको बोलते हैं साइन ए, क्या बोलते हैं वो साइन ए बराबर होता है। और जब आधार बट्टे में कर्ण हो के आधार बट्टे में कर्ण, तो उसको हम बोलते हैं क्या, वो कॉस ए का फॉर्मूला रहेगा एक तरीके से। और अगर ये दे रखा हो कि लंब बट्टे में आधार, तो ये होता है किसका, टेन ए का। अब ये दे रखा है लंब बट्टे आधार, तो ये किसका है, टेन ए का। तो ऊपर जो संख्या है वो लंब कहलाएगी और नीचे जो संख्या है वो क्या कहलाएगी, आधार, ठीक है। तो ये हमें यहां से मिल गया, तो आपको ये याद होना चाहिए। देखिए और भी ये क्या होता है, अब ये तीन तो हो गए, बचे तीन। तो देखिए अब इसको उल्टा कर दें कि लंब बटे में आधार तो टेन ए होता है, अगर इसको आधार बटे में लंब पढ़ेंगे, ठीक है, आधार बटे में लंब इसको पढ़ेंगे, उल्टा इसको पढ़ेंगे, तो ये होता है किसका, कोटे का फॉर्मूला। ऐसे ही इसको, अब इसको हम कर्ण बट्टे में आधार पढ़ें तो ये होता है किसका, सेक ए का। ऐसे इसको देखिए, इसको कर्ण बट्टे में लंब पढ़ें तो ये हो जाएगा किसका, कोसेक ए का। ठीक है, आप ये समझ गए होंगे। अब देखिए ये क्या है, लंब और ये आधार। अब हम आगे क्या करेंगे, अब एक हम त्रिभुज बनाएंगे। ठीक है, कौन सा, समकोण त्रिभुज। तो ये बन गया समकोण त्रिभुज, या ए मान लीजिए, क्योंकि इसने ए के लिए कहा है तो ये ए यहां मानेंगे, और ये बी और ये सी। ठीक है, तो देखिए टेन ए बराबर क्या है, लंब। तो लंब आपके पास में कितना हो गया, ये चार हो गया लंब, और आधार कितना है तीन। ठीक है, तो ये लंब हो गया, ये आधार, और ये क्या होता है, कर्ण। अब ये तीसरी भुजा कर्ण हमें निकालनी है, तो किससे निकालते हैं, पाइथागोरस प्रमेय से। तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, तो ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, देखिए ये होती है कि पहले आता है कर्ण का स्क्वायर और बराबर होता है फिर लंब का स्क्वायर और प्लस फिर होता है आधार का स्क्वायर। तो देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, इन दोनों का आप आगे पीछे कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, अब देखिए इनके जो मान है हम उनको यहाँ पे लगा देंगे। तो कर्ण तो हमें निकालना है तो ये ऐसे ही रहेगा। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब कितना आपके पास में चार और आधार कितना है तीन। ठीक, तो कर्ण स्क्वायर बराबर, अब देखिए चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह और ये तीन है तो तीन का करेंगे तो नौ। तो ये कर्ण स्क्वायर बराबर, इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा कितना, पच्चीस। कितना हो जाएगा पच्चीस। ठीक है, अब देखिए हमें निकालना है कर्ण, तो ये जो स्क्वायर है इस पर ये ऐसे करके रूट बन जाएगा। अब आपको पच्चीस का वर्गमूल पता होना चाहिए, तो देखिए पच्चीस का जो वर्गमूल होता है वो कितना होता है पाँच। तो हमारे पास में जो कर्ण निकल के आया वो कितना आया है, पाँच आ गया। तो इस पाँच को हम यहाँ रख देंगे तो ये कर्ण हो गया हमारे पास में। अब देखिए तीनों भुजा आ चुकी है हमारे पास में, कर्ण, आधार और लंब। ठीक है, अब हम देखिए कौन कौन से मान निकालेंगे। अब हम मान निकालना स्टार्ट करते हैं। देखिए कौन टेन तो है आपके पास में, हम निकालेंगे पहले साइन ए निकाल लेते हैं। क्या निकाल लेते हैं, साइन ए। अब देखिए तो देखिए साइन ए, तो साइन ए बराबर क्या फॉर्मूला होता है, लंब बटे में कर्ण। तो यहाँ लिखेंगे लंब और बटे में कर्ण। तो इसको आप शॉर्ट में क्या कह सकते हैं, लंब मतलब एल और कर्ण मतलब के। तो आप ये बताइए इस चित्र से देख के कि साइन ए बराबर लंब बट्टे कर्ण, तो लंब कितना आपके पास में 4 और कर्ण कितना है 5। ठीक है, तो आप ये साइन ए का मान निकाल चुके। अब इसके बाद में क्या निकालेंगे, कॉस ए। तो कॉस ए बराबर क्या होता है, देखिए आधार बट्टे में कर्ण, तो आधार बट्टे में कर्ण, तो आधार मतलब ए और कर्ण मतलब के। तो आधार कितना है देखिए, आधार 3 है और कर्ण कितना है 5। ठीक, अब इसके बाद में क्या आता है देखिए, इसके बाद में टेन आएगा, तो लेकिन टेन ए का तो हम पहले ही मान हमें ये दे चुका है। अब इसके बाद में आएगा क्या, कॉट। क्या आएगा, कॉट। तो हम यहाँ लिखेंगे कॉट ए। तो कॉट ए बराबर क्या होता है, टेन ए का उल्टा कर देते हैं, तो टेन ए होता है लंब बट्टे आधार और कॉट ए क्या हो जाएगा, आधार बट्टे लंब। तो ये हो जाएगा आधार बटे में लंब। तो आधार मतलब ए और लंब मतलब एल। तो आधार कितना आपके पास में यहाँ पे 3 और लंब कितना है 4। ठीक है, अब कोट के बाद में क्या आएगा, सेक। तो अब आप निकालेंगे सेक ए बराबर, तो देखिए सेक कोस ए बराबर होता था आधार बट्टे कर्ण और सेक ए बराबर होता है कर्ण बट्टे आधार। तो ये हो जाएगा कर्ण बट्टे में आधार। अब कर्ण कितना है देखिए 5, तो कर्ण को हम पहले के और आधार को ए लिख लेते हैं। तो कर्ण कितना है 5 और ए मतलब आधार कितना है 3। ठीक, अब कौन बचा है, कोसेक ए। कोसेक ए। तो देखिए साइन ए बराबर क्या होता है, लंब बट्टे में कर्ण, और कोसेक ए बराबर क्या होता है, कर्ण बट्टे में लंब। तो ये हो जाएगा कर्ण बट्टे में लंब मतलब के और ये लंब मतलब एल। ठीक है, तो इसका मान क्या हो जाएगा, देखिए कर्ण आपके पास में कितना है 5 और लंब कितना है 4। तो इस तरीके से आपको अगर त्रिकोणमितीय अनुपात के मान निकालने के लिए कहा जाए तो आप इस प्रकार आसानी से इन्हें निकाल सकते हैं। ठीक है, सो तो दोस्तों ये था त्रिकोणमिति का जो बेसिक परिचय का जो सवाल था, जिसको करना बहुत जरूरी था और सीखना भी बहुत जरूरी था। ठीक है, सो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर करें। और देखिए इसका जो फॉर्मूले का वीडियो हम बना चुके हैं उसका लिंक यहाँ डाल देंगे, आप वो भी देख लें।